और हिंदुस्तान का लेजिस्लेचर जुडिशेरी का माने जो खोट कचेरी जो होता है जिदर इसाफ मिलती है उसको जुडिशेरी कहते हैं और दूसरा जो एक्जिग्यूट्यूट्यू है जिसमें जो पुलिस आफिसर्स से लेकर तासिवदार से लेकर जो फासिवादी है जो मुसल्मानों पे ठफरत रखते हैं इदर के क्रिस्टियन्स पे वो लोग नफरत रखते हैं इदर के दलितों पे वो लोग नफरत रखते हैं वो लोग क्या किये हिंदुस्तान के सिस्कम में जाकर भूस बेड़े हिंदुस्तान के बिरोपरिसी में जाकर बेड़े हिंदुस्तान के legislature में जाकर घुसे हिंदुस्तान के उड़िशेरी में जाकर घुसे घुसने के बाद क्या हुआ हिंदुस्तान जो मतसके आजाद हुआ जो आजादी जो डिगनिटी जो फेटरिटी यह सब चीज जो बुलनद बाते हमारा Constitution का प्रयांगल है वो सबुचुज जो है Constitution में रहे गया हकीकी हिंदुस्तान क्या बन गया हकीकत में आज हिंदुस्तान क्या है हिंदुस्तान में यह तुम खा नहीं सकते है हिंदुस्तान में यह आप बोल नहीं सकते हिंदुस्तान में आप यह नहीं कर सकते हैं आप भो नहीं कर सकते हैं है। कि हिंदुस्तान में यहां तक हाला है, जुदिदि श्री में जिदर इंसाफ मिलने Lumika न लिए स्ञेकर इंसाफ में时ने कीvery हा जाकर तायकर इनक्रफना पड़ता है। जो इंसाफ करना है वो लोग इंसाफ नहीं करते हैं वो लोग मुसल्मानों के साथ नाइंसाफी करते हैं ऐसे कितने मिसाल नहीं है हमारे देश में कल के हिंदुस्तान के अपबार में क्या था हेट लेन्स में हेट लेन्स में क्या था पूना में मौसिन और के एक लड़का जिसको जब ब्यजेपी की सरकार आई बंबई में महराष्ट्रा में आने के बाद आकर तक्रीबं 15 दिन में उदर एक गलाटा हुआ जो हिंदु मुसल्मान का गलाटा बनाकर को लोग लाने के वक्त पर रोड में दिस धाड़े आकर मौसिन बोलके एक उस्क्री लड़के को मारे आपने माबाब के लिए यही जिंदगी का एक फ्यूचर उसे पाल कर उसे पढ़ा कर उसके माबाब जो है सब्प्वेर कंपनी में पूरा में जाके काम करने के लिए बेजे थे वो मौसिन को जब उसको भीन दा